अस्सलाम वालेकुम, हेलो व्यूअर्स। तो यहाँ ये मैंने फैब्रिक ले लिया है, ब्रॉकेट्स टाइप का फैब्रिक है, शेरवानी वाला जो कपड़ा आता है। तो पौन मीटर कपड़े में से हम बनाएंगे। फोर टू फाइव ईयर के बेबी के लिए हम इसको बनाएंगे। तो पहले मैं मेजरमेंट लिख लेती हूँ। लेंथ जो है हमारी बीस इंच रहेगी और यहाँ पे किस किस नाप की ज़रूरत पड़ेगी हम पहले वो नाप लिख लेते हैं, जिससे बाद में मैं आपको समझाऊंगी तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। चौबीस इंच मैंने हिप के लिए लिया है और ये जो है मेजरमेंट वो हमारा बॉडी का मेजरमेंट है। और अगर आप trouser से नाप लेके बना रहे हैं तो मैं आपको उसके लिए भी बता दूंगी। कमर के लिए मैंने यहाँ पे बीस इंच लिख लिया है और थाई जो रहेगी हमारी वो चौदह इंच है। तो ये सारा ही मेजरमेंट हमारा राउंड में हमने लिखा हुआ है, जिस तरह हम गोलाई में इंच टेप डाल के बॉडी से नाप लेते हैं। मोहरी हमारी दस इंच है, सामने से इस तरह वो पाँच इंच आएगी। तो ये देखिए इस तरह हमारा ये फैब्रिक है। तो मैं इसकी आपको लेंथ और विड्थ चेक करा देती हूँ। तो जो विड्थ वाइज चौड़ाई जो है इस कपड़े की वो थर्टी सेवन इंच है और लेंथ जो इसकी लंबाई है वो साढ़े इक्कीस इंच, इक्कीस इंच पॉइंट फाइव है, ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव। तो कपड़े को मैंने यहाँ इस तरह रखा है कि बैक वाला जो है उसमें मैंने थ्री इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। तो इस तरह फ्रंट और बैक के लिए कपड़ा अलग कर लेंगे। फ्रंट में मैंने एफ बना दिया है, इसे समझने में आसानी रहेगी। अब फ्रंट वाले कपड़े को इस तरह डबल फोल्ड में रख लेना है। यहाँ सबसे पहले हम हाफ इंच पे मार्क करेंगे, क्योंकि हम इसे इलास्टिक और बेल्ट के साथ बना रहे हैं तो हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। अब एक से सवा इंच यहाँ पे छोड़ेंगे बेल्ट के लिए और अपनी हाइट का नाप लेंगे। तो लंबाई मैंने बीस इंच रखी है। इस तरह आप जिस भी नाप के लिए बना रहे हो इसी फॉर्मूले से बना सकते हैं। अब जो हम कमर के लिए निशान लगाएंगे तो कमर हमारी है बीस इंच, तो उसको इस तरह हम फोर फोल्ड में करेंगे। तो जो हमारा पहला फोल्ड है वो आ रहा है फाइव इंच। कमर में हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है, एक इंच हमारा टक्स में और एक इंच दोनों तरफ सिलाइयों में चला जाएगा। तो हमारे यहाँ पे सेवन इंच पे हम मार्क कर लेंगे। अब हम यहाँ क्रॉच लेंथ निकालेंगे तो वो हिप साइज के अकॉर्डिंग निकाली जाती है। हिप हमारी चौबीस इंच है तो उसका भी हम फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह यहाँ इंच टेप को फोर फोल्ड में किया हमने, तो यहाँ पे आया फर्स्ट फोल्ड में, पहले फोल्ड में छः इंच, छः इंच में दो इंच से सवा दो इंच आप ले सकते हैं बच्चों के लिए। ऊपर बेल्ट के लिए छोड़ के जब हम छः इंच में सवा दो इंच प्लस करेंगे तो हमारा सवा आठ इंच आया। ठीक है, अगर बच्चे की हाइट अच्छी है तो सवा आठ इंच पे क्रॉच लेंथ ले लें, वरना आठ इंच भी ले सकते हैं। अब हम यहाँ मार्क कर लेंगे। इस तरह आप चाहें तो इसको जितना हमने क्रॉच के लिए लिया है उतना ही यहाँ भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप थाई के अकॉर्डिंग बनाना चाहते हैं तो थाई के अकॉर्डिंग भी मैं बता देती हूँ। चौदह इंच हमारी थाई थी, उसका हाफ करेंगे सेवन इंच आया, तो सेवन इंच लगाने के बाद फिर क्रॉच के लिए आप ले लें। तो इस तरह किसी भी तरह आप ले सकते हैं। क्रॉच के लिए डेढ़ से दो इंच बच्चों के लिए रहेगा। इस एरिए का हमें सेंटर निकालना है, तो यहाँ पे हम सवा चार इंच के करीब सेंटर निकाल के और इसको पूरा यहाँ नीचे मोहरी तक मिलाएंगे।
और इस तरह सीधा ड्रॉ कर लेंगे। ढाई ढाई इंच दोनों तरफ़ मार्क करेंगे मोरी के लिए, पाँच इंच हमारी मोरी रहेगी। अब इन निशानों को ऊपर की तरफ़ मिला लेंगे। इस तरह आप यहाँ पे स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ इसको ऊपर तक मिला लूँगी। जिस तरह नॉर्मल बड़ों के trouser में भी हम यही शेप देते हैं, इसी तरह हमें इधर भी शेप ड्रॉ कर लेनी है। मोहरी वाले निशान को क्रॉच एरिया तक मिला लेना है। अब यहाँ हम फ्रंट में इसको डाउन करेंगे तो पौन इंच से हाफ़ इंच तक इसको डाउन कर सकते हैं छोटे बच्चों के लिए। इस तरह की शेप आप जीन्स बच्चों की या trouser जो रेडीमेड आते हैं उसमें देखिए आप इस तरह की शेप कटी हुई होती है। ब्रांडेड में पूरा फुल उसको तरीके से बनाया जाता है। अगर आप भी इस तरह बनाएँगे तो आपका भी बहुत ही प्रोफेशनल और एकदम परफेक्ट बनेगा। अगर आप फ्रॉक वगैरह के साथ बनाएँ तो आप सिंपल भी बना सकते हैं, क्योंकि वो pajami की तरह ही लुक आता है उसका। लेकिन अगर आपको टॉप वगैरह के साथ बनाना हो तो फिर आपको प्रोफेशनल तरीके से ही उसको बनाना होगा, तभी उसका लुक अच्छा आएगा। यहाँ हम टक्स के लिए तीन इंच अंदर की तरफ़ ले रहे हैं और जो इसकी टक्स की लेंथ रहेगी वो मैं यहाँ पे सवा दो इंच ले रही हूँ। और इस तरह हाफ हाफ इंच लेंगे दोनों ही साइड, मतलब एक इंच हो गया हमारा। और इस तरह तिरछा मिला देंगे। और अब हम इसे दूसरे पर भी इस तरह रख के और टैप टैप कर देंगे। ये देखिए इस तरफ भी ये यहाँ पे छप गया है। तो यहाँ पे ये हमारा फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है कंप्लीट। अब हम इसको बैक पे रखेंगे। तो बैक पे नीचे से मिला के रखना है मोरी से, और ऊपर हमारा डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रहेगा और यहाँ से भी डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रहेगा। इस तरह पीछे की तरफ मिला के क्रॉच की शेप ड्रॉ कर लेंगे। चाहे तो नीचे तक इसी तरह ड्रॉ कर लें। अब आगे की तरफ रखेंगे और इसको अच्छे से हमने शेप दे दिया है। अब जैसे हमने डेढ़ इंच छोड़ा था तो पूरा नीचे तक डेढ़ डेढ़ इंच मिलाकर लाएंगे। तो इस तरह हमने इसको नीचे तक मिला दिया है। अब यहाँ हम इसको ऊपर की तरफ अप करेंगे। बैक में हमारा इस तरह ऊंचा रहता है। बच्चों की पैंट में भी इस तरह का ही होता है जैसे हम बड़ों की में करते हैं। यहाँ पे मैं लेकिन डेढ़ इंच इसको ऊंचा रख रही हूँ। पैंट स्टाइल में बनाएंगे आप तो सभी साइज़ में, बच्चों का हो या बड़ा, इसी तरह इसकी कटिंग होती है। अगर बच्चा हेल्दी है तो आप यहाँ पे दो इंच रखें, पूरा डेढ़ इंच ना रखें। अब इसकी भी हम ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो हमारे यहाँ पे फ्रंट और बैक कट गए हैं। अब हम इसकी stitching करते हैं। तो सबसे पहले हम दोनों के ही क्रॉच एरिया को यहाँ पे स्टिच करेंगे। तो इस तरह हम सिलाई लगा लेंगे। ये हमने बैक पे भी लगा ली और ये फ्रंट वाले हमने दोनों पीस में इस तरह सिलाई लगा ली। अब हम इसके सबसे पहले टक्स को स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ इस तरह फोल्ड करके कपड़े को रखना है और यहाँ पे सिलाई हमें लगानी है। और नीचे की तरफ जहाँ तक हमारा टक्स है वहाँ सिलाई उतार के और फिनिशिंग से यहाँ पे पक्का कर लेना है आपको सफाई के साथ। तो ये देखिए इस तरह हमने इसको नीटली बना लिया है। अब हम इसकी बेल्ट तैयार करेंगे आगे के लिए। तो साढ़े तीन इंच के करीब मैंने यहाँ पे ये स्ट्रिप ले ली है और यहाँ पे वन इंच टू पॉइंट के करीब ये हमारे पास बुकरम है। एक से सवा इंच यहाँ पे कैनवास ले सकते हैं बुकरम चिपकाने वाली। और इस तरह इसको यहाँ पे रखेंगे और आयरन से इसको पेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने इसको इस तरह पेस्ट कर लिया है। अब उल्टी तरफ से trouser की हम लगा के इसको लाएंगे और हमें इनका टक्स का दोनों को एक दूसरे के फेस में रखना है और इस तरह इसको भी सिलकर कंप्लीट कर लेना है। अब जो हमारे ये सिलाई मार्जिन है उसको अंदर की तरफ दबा के और यहाँ पर हम ऊपर से भी एक फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे बिल्कुल, जिससे ये हमारा बिल्कुल नीटली तैयार हो जाएगा। तो इस तरह हमने फ्रंट बेल्ट बना लिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये फिनिशिंग के साथ हमारा बन गया है। अब हम इसके बैक में बेल्ट लगाएंगे। तो हम यहाँ पर भी इस तरह कपड़े को सीधा रखेंगे और यहाँ पे बैक साइड से इसको लगा कर लाएंगे। तो पहले मैं सीधी एक सिलाई लगा लूँगी पूरे में। तो मैं यहाँ पे आपको स्टिच करके दिखा देती हूँ कि इस तरह हम इसको बैक वाली बेल्ट को इसमें अटैच करेंगे। तो इस तरह हमने यहाँ पे बैक वाले में भी अभी बेल्ट को अटैच किया है। अब हम इसमें इलास्टिक लगाएंगे। तो इलास्टिक लगाने के लिए आपको यहाँ जो इसका एक साइड है उससे हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो यहाँ हम नाइन इंच पे इलास्टिक कट कर रहे हैं और नाइन इंच की इलास्टिक मैंने कट की है। इसको इस तरह अंदर रखेंगे और कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब इसको इस तरफ लाएंगे वापस और यहाँ हमने इसको पक्का कर लिया। अब इलास्टिक को ध्यान रखेंगे कि इलास्टिक के ऊपर मशीन नहीं चलनी चाहिए और किनारी किनारी हम यहाँ पे फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह हम यहाँ पे इसको आगे की तरफ खींचते रहेंगे इलास्टिक को और इसको कंप्लीट कर लेंगे। अब हम यहाँ इसको इस तरह इधर भी पक्का कर लेंगे। तो इलास्टिक हमने यहाँ पे अटैच कर ली है। अब हम यहाँ फ्रंट को इसके ऊपर रखेंगे, बैक वाले के ऊपर, और यहाँ बिल्कुल मिला के रखना है और पूरा नीचे तक यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है। तो मैं आपको ये, ये दिखा देती हूँ। बिल्कुल यहाँ से आपका सेट रहना चाहिए कपड़ा, दोनों ही हमारे फ्रंट और बैक, और इसको पूरा नीचे तक सिल के लाएंगे।
तो इस तरह यहाँ पूरा नीचे तक मैंने इसको स्टिच कर लिया है। ऐसे ही दोनों साइड सिलना है। बिल्कुल step by step मैंने इसको बताया है। तो दोनों को ही हम पूरा यहाँ नीचे तक सिलेंगे। बिल्कुल किनारे की सिलाई लगानी है। जो trouser की ऊपर वाली सिलाई होती है, ये देखिए फिनिशिंग के साथ मैंने यहाँ पे इसको लगा लिया है सिलाई को पूरा नीचे तक। एकदम बराबर है, कोई झोल वगैरह भी नहीं है इसमें। अब हम बेल्ट पे सिलाई लगाएँगे, किनारे किनारे सिलाई लगा के लाएँगे और फिर इलास्टिक पे सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, मैं बिल्कुल इसकी किनारे किनारे बेल्ट के ऊपर सिलाई लगा रही हूँ। अभी हमारी बेल्ट पूरी हो गई है, अब हम सिलाई को सेंटर से लगाएँगे, इलास्टिक को आगे पीछे खींच के और इलास्टिक पर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह यहाँ हमने इलास्टिक पे भी सिलाई लगा ली है। तो यहाँ हमारा ऑलमोस्ट ये ऊपर से रेडी हो गया है। अब हम इसकी मोहरी रेडी करेंगे। तो यहाँ हमारे पास फैब्रिक ज़्यादा नहीं है तो मैं यहाँ पे अलग से फैब्रिक ले ले रही हूँ। दो से ढाई इंच की स्ट्रिप से आप यहाँ पे सिलाई करके और इसको अंदर की तरफ़ फोल्ड करके मोहरी बना सकते हैं आसानी से। तो यहाँ ये देखिए आप, मैंने इसको मोहरी को बना लिया है। अब हम इसको पूरा फाइनल स्टिच करेंगे। तो इसके लिए हमें जितनी मोहरी रखनी है तो हमने यहाँ पे पाँच इंच मोहरी रखी थी तो उतना ही लेके और बाकी इसमें सिलाई लगा लेंगे हम। तो इस तरह पाँच इंच यहाँ से लेके और पूरे में इसको स्टिच कर लेंगे। दोनों क्रॉच वाली जगह को मिला के रखेंगे और पूरा हम दूसरी मोरी तक इसी तरह सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पे हमने इसको इसी तरह स्टिच कर लेना है। ये trouser मैंने कोट सेट के लिए बनाया है और मैं इसकी दूसरी वीडियो भी शेयर करूँगी। आप इसको किसी भी टॉप वगैरह के साथ वियर कर सकते हैं, बेबी के लिए बना सकते हैं। बहुत ही इसका अच्छा लुक आया। ये मैंने फोर ईयर की गर्ल के लिए बनाया है, जो कि एकदम परफेक्ट साइज़ आया है। फोर टू फाइव ईयर के लिए ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, बाकी आप अपनी पैंट वगैरह से भी बच्चे की नाप के इसको बना सकते हैं। यहाँ ये देखिए हमारा trouser ये रेडी हो गया है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये बना है। आप देख सकते हैं इस तरह थोड़े खड़े कपड़े पर बनाएं तो उसका वैसे भी लुक बहुत अच्छा आता है। बिल्कुल professional tarike se हमने इसको बनाया है। थोड़ी आपको ज़्यादा मेहनत लग सकती है इसे बनाने में, थोड़ा काम है इसमें, लेकिन बहुत ही फिनिशिंग के साथ जब इसका लुक आएगा तो एकदम ये pajami जैसा नहीं लगेगा, बहुत ही डिसेंट सा आपका ये trouser लगेगा। तो ये देखिए सेंटर क्रीज भी परफेक्ट आई है। तो फ्रेंड्स अगर video पसंद आई हो तो प्लीज़ video को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for.